इवनिंग की सात बज गई है, आज सत्ताईस तारीख है, मंगलवार है, और कल के लिए, कल जो बुधवार का दिन है, वेडनेसडे टुमारो अट्ठाईस तारीख, उसके लिए हम एनालिसिस करेंगे। जो ये DISCLAIMER है इसको पढ़ना अनिवार्य है, मैंडेटरी है, इसको पढ़े बिना आप मेरा वीडियो मत देखिए, आपसे गुजारिश है, आपसे विनती है। ये DISCLAIMER मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिखा हुआ रहता है बिलो द टाइटल। चलिए आज का पहले तो हम मार्केट देख लेते हैं, आज बहुत सारी बातें करनी है, तो please don't skip the video at all. सत्रह हज़ार सात पे आज निफ्टी क्लोज हुआ है, सिर्फ नौ पॉइंट माइनस में बंद हुआ है, लेकिन BANKNIFTY माइनस में बंद हुआ अच्छा खासा, ठीक है। तो BANKNIFTY कल से माइनस में बंद हुआ दो तीन सौ पॉइंट, लेकिन निफ्टी सिर्फ नौ पॉइंट माइनस में बंद हुआ, यानी कि फ्लैट बोल सकते हैं आज के डेट में। लेकिन आज एक उछाल जरूर मारा वन सेवेंटी फोर तक। तो सीधा पहले डेली चार्ट देख लेता हूँ मैं, ये निफ्टी का डेली चार्ट है। तो आज यार देखिए, आज की कैंडल कहीं ना कहीं टू हंड्रेड ई एम ए को टच करके आई है, सिक्सटीन नाइन सिक्सटी फोर जो कि टू हंड्रेड ई एम ए था वो आज टच हो गया। निफ्टी का जो टू हंड्रेड ई एम ए है वो सिक्सटीन नाइन सिक्सटी फोर है। एक मिनट, इसको वन ईयर करने से क्लियर दिखेगा एग्जैक्टली, क्योंकि टू हंड्रेड ई एम ए के लिए वन ईयर करना पड़ेगा इसको। सिक्स मंथ्स में टू हंड्रेड डेज नहीं होते। सिक्सटीन नाइन ज़ीरो टू है, तो अभी तक टू हंड्रेड ई एम ए टच नहीं हुआ है। सिक्सटीन नाइन ज़ीरो टू अभी भी टू हंड्रेड ई एम ए टच हुआ नहीं है, सिक्सटीन नाइन ज़ीरो टू, क्योंकि यहाँ पे छः महीने में आपको पता है एक सौ अस्सी दिन होते हैं, तो और उसमें भी टू हंड्रेड ट्रेडिंग डेज तो होते ही नहीं है, तो इसीलिए इसको वन ईयर टाइम फ्रेम किया तो एक्चुअल आ गया सोलह हज़ार नौ सौ दो, तो वो अभी तक टच नहीं हुआ। बाकी सारी ई एम ए के नीचे आज हम क्लोज किया। टू हंड्रेड को छोड़ के सारी टेन, ट्वेंटी, फिफ्टी, हंड्रेड इन चारों ई एम ए के नीचे क्लोज किया निफ्टी ने आज, मगर टू हंड्रेड ई एम ए अभी भी सोलह हज़ार नौ सौ पे है, तो वो कल टच हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं। ये जो रेड लाइन है यहाँ मैंने सिक्स मंथ्स कर दिया तो ये नाइन सिक्सटी फोर आ रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये है सिक्सटीन थाउजेंड नाइन्टी टू। यहाँ आपको वन ईयर करना पड़ेगा क्योंकि नंबर ऑफ डेज तो उतना तो लाना ही पड़ेगा ना। अब आप देखिए यहाँ पे एक बड़ा सपोर्ट ये था, वो टूट गया है, ठीक है। तो मार्केट अब सेल ऑन राइस का मार्केट है और मार्केट खूब ताकत लगाया भी तो सत्रह चार सौ पचास तक जा सकता है एक फेक रैली के तहत। खूब अगर ताकत भी लगाएगा तो सत्रह चार सौ चालीस तक जा सकता है। एक फेक रैली आएगी, वो भी अगर आई, क्यों आ, आ सकती है वो भी कारण आएगी, ये कोई गारंटी नहीं, लेकिन क्यों आ सकती है, क्योंकि स्लो स्टॉकेस्टिक आप देखिए फोर पे आ गया, तो ये ओवर, ओवर सोल्ड की तरफ आ रहा है। ये टू आ जाएगा तो डेफिनेटली एक बाउंस बैक आएगा, डेफिनेटली बाउंस बैक आएगा, डेफिनेटली, चाहे कुछ भी हो जाए। तो यहाँ एक बाउंस, और आरएसआई भी आपकी थर्टी सिक्स पे पहुँच गई है, तो हो सकता है कल हम सोलह नौ सौ का लो बना के फिर भागे, ये चांसेस है। सोलह नौ सौ या आठ सौ अस्सी का लो बना के फिर कल तेजी हो, ये चांसेस बहुत ब्राइट है। उसका एक और कारण है, देखिए पीसीआर अभी भी सेवेंटी टू के आसपास ही है, जो कि ओवरसोल्ड ही है, पॉइंट सेवेंटी है शायद, देखते हैं क्या है, पॉइंट सेवेंटी पे है पीसीआर, काफ़ी ओवरसोल्ड है। पॉइंट सिक्सटी के तो नीचे मैंने कभी देखा ही नहीं है, मतलब पॉइंट सिक्सटी फिफ्टी एट के नीचे कभी नहीं देखा। और एक बार इसका बैंक निफ्टी का भी पीसीआर देख लेते हैं, ये भी ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी फोर पे आ गया, काफ़ी नीचे आ गया, ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी फोर, ये भी ओवरसोल्ड है। तो कल एक बाउंस बैक तो श्योर है, लेकिन हो सकता है सुबह थोड़ा सा नीचे खुल के बाउंस बैक करे, तो ये पॉसिबल है। अब आ जाइए निफ्टी का तो आपको दिख गया, बैंक निफ्टी का भी देख लेते हैं। तो टू हंड्रेड ई में कल टच हो सकता है निफ्टी का। बैंक निफ्टी अभी भी इसका पैटर्न टेन और ट्वेंटी सब इन ऑर्डर पे है, सेम ऑर्डर पे है, असेंडिंग ऑर्डर पे है। टेन की वैल्यू अभी भी thirty nine eight six seventy one है और ट्वेंटी की वैल्यू ओ हो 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 ट्वेंटी आ गया ऊपर, ये क्या हो गया, बैंक निफ्टी में भी ट्वेंटी ऊपर आ गया भाई, तो यहाँ पे भी सिग्नल मिल गया सेलिंग का। तो अब कल या परसों जो भी रैली ऊपर की होगी भाई साहब, आपको हाथ जोड़ के विनती है, किसी भी एस्ट्रोलॉजर किसी ने भी आपको बोल दिया हो कि बहुत बड़ी अठारह उन्नीस हज़ार आने वाला है, अठारह पाँच सौ उन्नीस हज़ार, तो मेरी आपसे विनती है, अगर आप मुझे थोड़ा सा भी मानते हो तो मंदी में आ जाना भाई साहब। और अगर आपके पास कुछ पोजीशन है तो अगर मार्केट रिकवर थोड़ा भी करता है, पाँच सौ हज़ार पॉइंट भी बैंक निफ्टी रिकवर करता है, पाँच सौ पॉइंट भी, तो अपनी पोजीशन काट लेना। निफ्टी में भी ऐसा ही बोल रहा हूँ, तीन चार तीन सौ पॉइंट भी रिकवर करता है तो भी आप काट लेना। ये सिग्नल मुझे बहुत खतरनाक लगता है। देखिए आप कितने दिनों के बाद आज बैंक निफ्टी, ये देखिए ये ग्रीन लाइन और ये पर्पल लाइन, ये ग्रीन लाइन देखते जाइए और ये पर्पल लाइन देखते जाइए, ये टेन है, ये ट्वेंटी है, ये इतने दिन से कंटिन्यू ऊपर चल रहा था देखिए, ठीक है, टेन वाला ट्वेंटी के ऊपर चल रहा था। आज कहीं जाके आप देख सकते हो टेन ट्वेंटी के नीचे आ गया। तो ये बहुत बड़ी गिरावट देगा, मुझे लगता है बैंक निफ्टी को कहीं ना कहीं पैंतीस हज़ार के भी नीचे लाएगा, चौंतीस तैंतीस तैंतीस हज़ार भी आ सकता है, ये याद रखिएगा। बस मैं आपको एडवांस में बोल रहा हूँ, ये सब चीज़ें बड़ी मंदी के लिए तैयार रही है, लेकिन एक दो दिन आपको रिलीफ के मिल सकते हैं, क्योंकि हमने एक वर्टिकल फॉल किया है। देखिए वर्टिकल फॉल बोलते हैं इसको, तो एक बाउंस बैक आपको टेन ई एम ए तक ले जा सकता है, आठ सौ तक, थर्टी नाइन आठ सौ तक जा सकते हैं आप, थर्टी नाइन पाँच सौ या आठ सौ तक जा सकते हो। इसके लिए मैं डिनाई नहीं करता हूँ, लेकिन वो फिर से एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी होगी अगर जाता भी है, और नहीं भी जा सकता है, यहीं से गिरावट आ सकती है। लेकिन क्योंकि स्टॉक काफ़ी नीचे है, इसका भी छः पे आ गया स्टॉक तो थोड़ा सा यहाँ ओवरसोल्ड दिख रहा है, उसके कारण हम बोल सकते हैं कि एक बार हो सकता है ऐसा। तो ये देखिए मैं आपको क्लियर बोल रहा हूँ, बहुत क्लियर बोल रहा हूँ, हाथ जोड़ के विनती बोल रहा हूँ, मंदी में आ जाइए। देखिए मैंने कितना हर वीडियोस में बोला आपको मैं मंदी में हूँ, मैं तेज़ी में नहीं हूँ। अगर कोई इंट्राडे में तेज़ी भी बोलता हूँ तो ओवरऑल मैं पूरी तरह मंदी में हूँ, हर वीडियो में मैंने सबको बोला था अक्टूबर के सत्रह हज़ार के पुट ले लेना, सबको बोला हर वीडियो में। लोगों ने आपको साढ़े अठारह उन्नीस के पुट दिला, कॉल दिलाए, ये भी मुझे पता है, जूते भी खाएंगे वो लोग। चलिए देखिए अब देखिए आ जाता है, मैं एक एक, एक एक पॉइंट आपको ऐसे ऐसे गिनाने वाला हूँ, आपकी रूह कांप जाएगी। रशिया ने अभी, ये टाइम्स ऑफ इंडिया की न्यूज़ है, Russia Ukraine war live, Russia nuclear threat certainly not a bluff, warns Putin's ally.
Former Russian president Dmitry Medvedev Tuesday को बोले उन्होंने कि Moscow has the right to defend itself with nuclear weapons weapons if it is pushed beyond its limit and that is certainly not a bluff. इसको ब्लफ मत समझना, हम न्यूक्लियर भी यूज़ कर लेंगे, बी केयरफुल। और ये टाइम्स ऑफ इंडिया छाप रही, ठीक है। दूसरा, मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले टीवी देखा था, तो वहाँ दिखा रहा था कि जर्मनी में किस तरह से लोग रोड पे आ गए हैं और अपने इलेक्ट्रिक बिल जला रहे हैं। इटली में, जर्मनी में फूड मॉल में इस तरह से फूड बाइंग कर रहे हैं कि स्टॉक कर रहे हैं कि कल ही वर्ल्ड वार, वर्ल्ड वार होने वाला है। ये मैंने आज टीवी में देखा है, हवा में नहीं बात कर रहा। और एक बड़ा रिसेशन आपको तैयार रहेगा और इंडिया क्या, इंडिया का ताऊजी भी नहीं बचा पाएगा। मैं आपको लिख के देता हूँ, ये मेरा एक वीडियो जरूर बनेगा, भले ही दो महीने में बने, भले ही तीन महीने में, कि India will be the worst performer. सब लोग बोल रहे हैं इंडिया सबसे अच्छा है, सारी टीवी आपको सब रोज़ यही सब सुना रहे हैं कि हमारे शक्तिकांता दास तो ग्रेट है, ये तो कुछ करेंगे नहीं तो भी हो जाएगा काम, है ना। तो आ रही है तीस तारीख, दिखा देना शक्तिकांता दास की, दास साहब अगर पचास पैसे से कम रेट हाइक करते तो मुझे दिखाना आप लोग, इसी तीस तारीख को है ना। अब आपको मैं एक एक चीज़ें दिखाता हूँ जिससे आपका थोड़ा मन में बदलाव आएगा। यह है डाउ जोन्स का वीकली चार्ट। अब एक एक चीज़ पे आप फोकस रखिएगा, बहुत मेहनत करके आपके लिए बनाया हूँ। डाउ जोन्स कोरोना जब आया था तो यहाँ पे था, इस जगह, ठीक है, इस जगह डाउ जोन्स की प्राइस थी अट्ठारह हजार दो सौ तेरह। लिखिए आप लोग घर पे, अट्ठारह हजार दो सौ तेरह डाउ जोन्स भी था कोरोना का, जो मार्च दो हज़ार बीस में कोरोना आया था, तो जहां हमने सात हज़ार पाँच सौ ग्यारह बनाया था निफ्टी ने, वहीं डाउ, डाउ जोन्स ने अट्ठारह हज़ार दो, दो सौ तेरह का लो बनाया, eighteen thousand two hundred thirteen, eighteen thousand two hundred thirteen का लो बनाया। और उस लो से डाउ जोन्स भी भाग भाग के, भाग भाग के कहाँ तक आया, thirty six nine fifty two, almost double से ज़्यादा, अट्ठारह दो सौ तेरह minus thirty six nine fifty two, अट्ठारह हजार पॉइंट की रैली किया डाउ जोन्स ने, डबल हुआ, सिर्फ डबल हुआ। कब तक? कोरोना के बाद से ढाई साल में डाउ जोन्स ने भी एक हाई बनाया। हाई कब बनाया उसने? हाई बनाया उसने जनवरी दो हज़ार बाईस में, छत्तीस हज़ार नौ सौ बावन का हाई बनाया जनवरी दो हज़ार बाईस में, और मार्च दो हज़ार बीस में इसने लो बनाया था अट्ठारह हज़ार दो सौ तेरह का, ठीक है। तो अट्ठारह हज़ार सात सौ पॉइंट की राइज किया दो ढाई साल में, ठीक है।
यहाँ तो दो साल भी नहीं लगे क्योंकि मार्च जनवरी 2022 में बना दिया, ठीक है, दो साल से भी कम लगा डबल होने में इस लो से। लेकिन एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता रहा हूँ, बिफोर कोरोना डाउ जोन्स का जो ऑल टाइम हाई था वो उसको नोट करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सिखा रहा हूँ। बिफोर कोरोना डाउ जोन्स का जो ऑल टाइम हाई था, बिफोर कोरोना, जो मार्च में कोरोना आया था 2020 में, उसके पहले जो डाउ जोन्स का हाई था, ऑल टाइम हाई था, वो था 29,568। कितना था? 29,000। इस पॉइंट को बड़े ध्यान से सुनिएगा। बिफोर कोरोना डाउ जोन्स का ऑल टाइम हाई कितना था? अभी जो जनवरी में बना 2022 में, वो बना छत्तीस हज़ार नौ सौ बावन, उसको भूल जाइए। जब वो कोरोना आया नहीं था उसके पहले का ऑल टाइम हाई कितना था? 29,568। कितना था? 29,568। और आप देखो डाउ जोन्स उस हाई के भी नीचे कल तक आ चुका है। कल तक का लो था 29,161 और ये वाला हाई था 29,568। इस हाई के नीचे आ चुका है। प्री कोरोना का ऑल टाइम हाई के नीचे डाउ जोन्स रीटेस्ट कर लिया है। प्री कोरोना हाई को Dow Jones, pre corona all time high को डाउ जोन्स ने रिटेस्ट कर लिया। कैसे रिटेस्ट किया देखिए, ऐसा घुमाव बनाया। देखिए ये देखिए कितना राउंडिंग फॉल आया है ये। इस फॉल को आप देखेंगे ना, it is a rounding fall. Rounding fall आया कि नहीं? एकदम राउंड में आया, देखिए आया ना राउंड में, छतरी की तरह, ठीक है। तो एक आसमान बनाया, लेकिन अब गिर रहा है काफी बुरी तरह से, ठीक है। तो आपने देखा डाउ जोन्स ने उस लेवल को, ये जो लेवल था पच्चीस उनतीस हजार पाँच सौ अड़सठ, उससे भी पाँच सौ पॉइंट चार सौ पॉइंट नीचे जा चुका Dow Jones pre corona all time high से भी। अब आ जाइए, ये जो रैली हुई अट्ठारह हजार दो सौ तेरह से लेके छत्तीस हजार कितना एक सौ छत्तीस हजार नौ सौ बावन, उसमें अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट, ये फिबोनाची ड्रॉ किया हुआ देखिए, ये फिबोनाची मैंने रिट्रेसमेंट लेवल ड्रॉ किए हुए हैं, ये देखिए, तो उसका भी अड़तीस पॉइंट जो दो परसेंट होता है, अड़तीस पॉइंट दो इस टोटल रैली का जो अठारह हज़ार छः सौ पॉइंट या सात सौ पॉइंट की रैली हुई है डाउ जोन्स में, मार्च 2020 से लेके जनवरी 2022 तक 18,700 पॉइंट की राइज आई है डाउ जोन्स में। उसका 38.2% जो होता है वो लेवल अगर हम निकालें तो वो होता है उनतीस हज़ार सात सौ छिहत्तर और डाउ जोन्स दो क्लोजिंग उस thirty eight two point two percent के नीचे कर चुका है। उनतीस हज़ार सात सौ छिहत्तर के नीचे डाउ जोन्स फ्राइडे को भी क्लोज हुआ था 592 और मंडे को भी 616, दोनों दिन इसने उस 38.2 परसेंट के नीचे क्लोज किया। तो डाउ जोन्स का अगला पड़ाव क्या था? ये 50 परसेंट। फिफ्टी परसेंट कितना है देखिए, सत्ताईस हज़ार छः सौ दस तक डाउ जोन्स जा सकता है। डाउ जोन्स में एक तगड़ा रिसेशन आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि इसने pre corona all time high को भी हाई से भी नीचे आ चुका है, pre corona all time high से, pre corona all time high से भी नीचे आ चुका है। अब अगला टारगेट डाउ जोन्स का खुल गया है सत्ताईस हज़ार छः सौ का। कितना खुल गया अभी? कहाँ डाउ जोन्स चल रहा है? उनतीस छः सौ, दो हज़ार पॉइंट और गिरेगा डाउ जोन्स, आप लिख लो। और वो, वो गिरावट आई तो पचास परसेंट करेक्शन हो जाएगा। ये टोटल अट्ठारह हज़ार पॉइंट जो भागा है, अठारह हज़ार सात सौ पॉइंट, उसका पचास परसेंट गिर जाएगा डाउ जोन्स। समझ में आया आपको? अब इसके विपरीत इंडिया को देखिए आप, आपको बहुत हंसी आएगी लेकिन मुझे दिखाना जरूरी है। अच्छा सॉरी सॉरी, एक पॉइंट और बताना भूल गया, एक पॉइंट और बताता हूँ, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और बताता हूँ। रिसेशन तो आएगा ही, आप कुछ भी कर लो, और इतना तगड़ा वाला रिसेशन आएगा कि लोग के रूह कांप जाएगी। एक मिनट, क्या हो गया, इस चार्ट को वापस खोलता हूँ, कुछ इसमें गड़बड़ आ गई थी। एक पॉइंट और बताना था, इसीलिए मैं सॉरी आपका समय थोड़ा सा ले रहा हूँ, मगर मजबूरी है, मजबूरी।
नेट तो चालू है यार, हाँ थोड़ा स्लो हो गया होगा, कोई कारण से हो गया होगा, पता नहीं। तो वो डाउ जोन्स का चार्ट फिर से लगाता हूँ मैं, जो सेव किया हुआ है। इतना स्लो क्यों हो गया पता नहीं। एक काम करता हूँ, इसको बंद कर देता हूँ एक बार, इसके कारण से भी कुछ हो रहा होगा। मार्केट बाद में लगा लूँगा मैं, पता नहीं ये स्लो क्यों हो गया इतना। एक बार डाउ जोन्स का वापस लगाता हूँ। डाउ जोन्स में एक इम्पोर्टेंट बात मेरे को और बतानी थी। हाँ देखिए यहाँ पे मैंने वीकली, वीकली एवरेजेस भी, वीकली ई एम एस लगा रखी है डाउ जोन्स में, ठीक है। डाउ जोन्स अपने दो सौ, दो सौ एक्सपोनेंशियल मूव, दो सौ weekly exponential moving average Dow Jones की 200 वीक की, 200 वीक्स, वीक्स समझते हैं आप लोग, एक वीक में 7 दिन होते हैं। 200 वीक की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज कितनी आ रही है डाउ जोन्स की? उनतीस नौ सौ तिहत्तर। और अभी डाउ जोन्स क्लोजिंग कितना हुआ था कल? उनतीस पाँच सौ बाईस। आप सोचिए अपने 200 वीकली ईएमए के भी नीचे क्लोज दे चुका डाउ जोन्स। तो डाउ जोन्स में तो एक भारी मंदी आ सकती है। और अगर मुझे अफसोस नहीं होगा अगर डाउ जोन्स 25,500 तक भी आ जाए। हालांकि मैंने आपको सत्ताईस छः सौ का टारगेट दिया है आने वाले 15-20 दिन में, सत्ताईस छः सौ का, ठीक है। लेकिन हो सकता है पच्चीस तीन सौ भी आ जाए, क्योंकि डाउ जोन्स अपने 200 वीकली ईएमए के नीचे भी क्लोज कर चुका है। डाउ जोन्स का जो 200 वीकली ईएमए है वो है 29,973, टेन वीकली ईएमए उसका है thirty one thousand two twenty one, twenty weekly EMA उसका है thirty one thousand eight sixty, पचास वीकली ईएमए उसका thirty two thousand seven twenty five, hundred weekly EMA है thirty two thousand two sixty nine और two hundred weekly EMA Dow Jones का है twenty nine thousand nine seventy three और डाउ जोन्स कल की क्लोजिंग थी twenty nine five five twenty two. Below two hundred weekly EMA, ये बहुत डेंजरस साइन होता है दोस्त। कोई भी चीज़ अपने दो सौ वीकली ईएमए के नीचे अगर क्लोज करती है, this is really dangerous. बहुत बड़ी रिसेशन में जाएगा डाउ जोन्स, मुझे लगता है। मुझे अफसोस नहीं होगा अगर डाउ जोन्स कहीं बीस हज़ार भी आ जाए, ठीक है। तो ये तो हाल है। अब आ जाते हैं हम निफ्टी का। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताना था कि दो सौ वीकली ईएमए के भी नीचे क्लोज हो चुके। वीकली, मैं डेली बात नहीं कर रहा हूँ। दो सौ वीक का मतलब आप समझते हो, एक साल में आपको भी पता है बावन हफ्ते होते हैं, चार साल के एवरेज के भी नीचे क्लोज हो चुका है, चार साल की एवरेज, मूविंग एवरेज। अब निफ्टी देखिए, निफ्टी को आप देखिए, अभी तक निफ्टी आपका प्री, प्री कोविड में सात हज़ार पाँच सौ ग्यारह का लो बनाया था ये वाला, और अठारह हज़ार छः सौ चार का अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में बना दिया था उसने। तो डेढ़ साल में निफ्टी ने सात हज़ार पाँच सौ ग्यारह से अठारह छः सौ चार का हाई बना दिया। तो निफ्टी डबल से भी ज़्यादा बढ़ा। सात हज़ार पाँच सौ ग्यारह का अगर आप डबल करते हो तो होता है पंद्रह हज़ार बाईस, लेकिन उससे भी तीन हज़ार छः सौ पॉइंट ज़्यादा बढ़ा। तो डाउ से काफ़ी ज़्यादा बढ़ा निफ्टी, और वो भी डेढ़ साल में, क्योंकि अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में ही हमने ये हाई बना दिया था। डाउ जोन्स ने जनवरी दो हज़ार बाईस में बनाया था, हमने अक्टूबर डाउ से तीन महीने पहले ही बना दिया। डाउ ने दो साल से थोड़ा कम समय लिया, हमने डेढ़ साल से थोड़ा ज़्यादा समय लिया, ठीक है। आप देखो इतनी बड़ी रैली हुई, अभी तक इस टोटल रैली की निफ्टी की अभी तक तेईस पॉइंट छः परसेंट भी करेक्शन नहीं हुआ, जबकि डाउ जोन्स thirty eight point two percent के नीचे भी आ चुका है इस टोटल रैली का। अभी तक हमने तेईस, अगर हम डाउ की तरह नीचे आते तो हमारा टारगेट हो गया है चौदह हज़ार तीन सौ छप्पन। एज पर डाउ हमको आज चौदह हज़ार तीन सौ छप्पन के नीचे होना चाहिए, क्योंकि ये जो टोटल राइज हुई है इसका thirty eight point two percent के नीचे डाउ जोन्स क्लोज कर चुका है।
ये जो कोविड से लेके अभी तक का जो ऑल टाइम हाई बना उसका 38.2% के नीचे डाउ जोन्स क्लोज हो चुका है। अब उसका 50% जो आता है वो आता है 27,600, और हमारा अभी तक 23.6% भी नहीं टूटा है, क्योंकि हम इसके नीचे भी क्लोज नहीं हुए 15,975। अभी तो हम खड़े हैं 17,000 पे। तो ये तो किसी भी हालत में आएगा, आप लिख लो, दुनिया की कोई भी ताकत 15,975 आने से निफ्टी को रोक नहीं सकती। इसमें 10-20 पॉइंट ऊपर नीचे हो सकते हैं, 50 पॉइंट, लेकिन दुनिया की कोई भी ताकत, मैं क्या बोल रहा हूँ, ये 23.6% तो आएगा ही आएगा, ये जो रैली हुई इतनी बड़ी उसका, ठीक है। अब आज ये जहां डाउ अपने 200 वीकली ईएमए के नीचे आ चुका है, हम अभी तक अपने 20 ईएमए के नीचे आए हैं, 20 वीकली ईएमए के नीचे आए हैं। निफ्टी का 20 वीकली ईएमए कितना आ रहा है, वो आ रहा है दोस्तों, वो आ रहा है आज की डेट में 17,092, हम उसके नीचे आए हैं। और निफ्टी का 50 वीकली ईएमए कितना आ रहा है, 16,789, 16,789। हो सकता है कल तक या परसों तक हम उसको छूने जाए या 2-3 दिन में छूने जाए। निफ्टी का 50 वीकली ईएमए ये एक बड़ा सपोर्ट बन के आ सकता है 16,789। तो निफ्टी की 50 वीकली ईएमए, 50 वीक की ईएमए, वीक की, वीक की, जहां डाउ जोन्स अपने 200 वीक के नीचे आ चुका है, हम अभी तक अपने 50 वीक को भी नहीं छुए हैं। अगर हम 200 वीक के नीचे आते हैं तो आज की डेट में हमको 14,190 के नीचे आना पड़ता है, और हम खड़े कहाँ पे, 17,000। कितना बड़ा गैप है डाउ जोन्स से हमारा। डाउ जोन्स आज इस लेवल के नीचे है, 38.2 के नीचे, ठीक है। ये जो 38.2 आ रहा है इसके नीचे डाउ जोन्स आज, ठीक है। और हम अभी तक 23.6% भी नहीं पहुंचे। हमारा 23.6% जो पहला रिट्रेसमेंट होता है वो भी 15,975 आज दिखा रहा है। तो हम तो अभी भी 15,975 से लगभग 1000 पॉइंट ऊपर ही है, 1000 से भी ज़्यादा ऊपर है। तो हमने अभी तक करेक्शन किया ही नहीं है। ये देखिए, ये 23.6% है, तो ये एक बार हमने जून में इसको ज़रूर करेक्शन किया था, लेकिन 38.2 ये परफेक्ट लेवल होता है इस टोटल रैली का करेक्शन, ये जो टोटल रैली हुई। तो हमारा 23.6% कहाँ पे आ रहा है, मैंने यहाँ लिख दिया सर 15,975, 38.2% कहाँ पे आ रहा है, 14,356, 50% कहाँ आ रहा है, डाउ का 50% कहाँ आ रहा है, 27,600। तो डाउ का अगला टारगेट क्या आ रहा है, 27,600। हम अभी तक ये टारगेट पे भी नहीं पहुंचे, तो कितना गैप चल रहा है हमारा और डाउ में? डाउ का 38.2 कितना आ रहा है? 29,700, उसके नीचे ऑलरेडी डाउ क्लोज कर चुका है। और हमारा 38.2 कितना आ रहा है वीकली? चौदह तीन सौ छप्पन। अभी हम उससे 3000 पॉइंट ऊपर है। और प्री कोविड लेवल का हमारा हाई कितना था? बारह चार सौ तीस। और अभी हम कहाँ पे खड़े हैं? सत्रह हज़ार पे। हम प्री कोविड लेवल के all time high, pre Covid level मतलब 2020 का जो कोविड आया था उसके पहले निफ्टी का ऑल टाइम हाई कितना था? बारह हज़ार चार सौ तीस। और अभी हम कहाँ पे? सत्रह हज़ार पे। डाउ जोन्स का ऑल टाइम हाई उसके पहले कितना था? उनतीस हज़ार छः सौ या सात सौ था। और डाउ जोन्स अभी उनतीस एक सौ मार चुका है। Pre Covid all time high के 500, उससे भी 500 पॉइंट नीचे आ चुका है। और हमारा pre Covid all time high कितना था? प्री कोविड मतलब 2020 के पहले, मार्च 2020 के पहले हमारा जो ऑल टाइम हाई था वो था बारह चार सौ तीस, मुझे याद है, ठीक है। और वहाँ से हम गिर के आए थे मार्च में सात हज़ार पाँच सौ ग्यारह, और उस सात हज़ार पाँच सौ ग्यारह से हमने अक्टूबर 2021 तक क्या हाई बना दिया? अठारह हज़ार छः सौ चार। तो नियम से तो हमको भी अगर डाउ जब इसको टच कर चुका है बारह, उनतीस हज़ार पाँच सौ जो भी था उसका, उसको टच कर चुका है जो प्री कोविड ऑल टाइम, तो हमको भी नियम से टच करना चाहिए। तो अगर हमको नियम से टच करना चाहिए तो हमको तो बारह हज़ार चार सौ तीस आना पड़ता है भाई साहब, तब जाके ये टच होगा। ये जो, ये जो प्री कोविड लेवल का हाई है, कोविड के पहले का जो ये जो ऑल टाइम हाई है, यहाँ आने के लिए हमको बारह हज़ार चार सौ तीस आना पड़ेगा। और अभी हम कहाँ खड़े? इस जगह, यहाँ से इतना बड़ा गैप है। जबकि डाउ में आप देखोगे, एक सेकेंड, जबकि आप डाउ में देखना, अभी मैं डाउ दिखाता हूँ वापस, डाउ तो हम अभी भी उस pre Covid all time high से पाँच हज़ार पॉइंट ऊपर है। कितना ऊपर है? पाँच हज़ार। और डाउ आप देखो, ये डाउ का pre Covid all time high था, ये वाला उनतीस छः सौ करीब, ठीक है। डाउ इसके नीचे आ चुका है। Pre Covid all time high के बाद डाउ जोन्स इतना गिरा था अठारह हज़ार तक, और फिर बनाया छत्तीस नौ सौ बावन का हाई, और वापस से उस लेवल को टेस्ट कर चुका है।
जबकि हमारा निफ्टी एज it is है। तो ये सारी बातें आपको झंझोर देगी। अगर कुछ भी इंडिया की कोई भी चीज़ सामने आ गई, मुझे पता नहीं कैसे शक्तिकांता दास जी मैनेज कर रहे हैं। बाकी आपको कितने झूठ और बोल सकते हैं ये गवर्नमेंट, मुझे मालूम नहीं है। आपकी मर्जी है, आप मेरी बात मत मानिए, मगर रिसेशन तो है, ये दिख रहा है। आप डॉलर इंडेक्स को देख लीजिए और इसको छोड़िए, बॉन्ड यील्ड को देखिए, जहाँ टू ईयर बॉन्ड यील्ड कहाँ पे है, और देखिए यहाँ पे दिखाता हूँ बॉन्ड यील्ड। किसी ने अगर इकोनॉमिक्स पढ़ा होगा तो आपको पता ही एक रिसेशन का एक साइन होता है, जब short term bond yield long term bond yield से काफ़ी ऊपर आ जाए। तो यूएस टू ईयर बॉन्ड यील्ड दिखा देता हूँ पहले तो, ठीक है। तो आज की डेट में टू ईयर बॉन्ड यील्ड कहाँ पे दिखते हैं? Two year bond yield four point two nine. अगर आप दो साल के लिए पैसा लगा रहे हो तो आपको गवर्नमेंट कितना इंटरेस्ट दे रही है? Four point three zero percent interest दे रही है। कितना दे रही है? दो साल के लिए अगर आप पैसा लगा रहे हो तो आपको इंटरेस्ट कितना मिला दोस्तों? Four point थ्री परसेंट। दिख रहा है आपको? चार रुपये फोर पॉइंट थ्री परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है। लेकिन अगर आप दस साल के लिए पैसा लगा रहे हो या फाइव ईयर, आप देखिए फाइव ईयर बॉन्ड यील्ड क्या है, टेन ईयर की देखिए ये फोर पॉइंट थ्री जीरो है दो साल की। टेन ईयर में आपको थ्री पॉइंट नाइन्टी थ्री मिल रहा है और टू इयर्स में आप पैसा डाल रहे हो तो आपको फोर पॉइंट थ्री जीरो मिल रहा है। और ये कई दिनों से ये गैप चला आ रहा है। तो आदमी दस साल के लिए क्यों पैसा लगाएगा? दो साल वाली में लगाएगा ना, जहां आपको ब्याज भी ज़्यादा मिल रहा है। तो ये अपने आप में रिसेशन का साइन होता है कि शॉर्ट टर्म में यूएस इकोनॉमी रिसेशन में जा चुकी है। शॉर्ट टर्म में यूएस इकोनॉमी रिसेशन में जा चुकी है। इसको ठीक से आप किसी ज्ञानी आदमी से पूछ लीजिएगा, मैं तो ज़्यादा ज्ञानी नहीं हूँ। तो that's it. मैं ओवरऑल बहुत बियरिश हूँ। तो आज मैं खुल के बोल ही देता हूँ, मेरे टारगेट्स निफ्टी के हैं चौदह हज़ार से लेके बारह हज़ार अगले छः महीने में। चौदह हज़ार से बारह हज़ार, ठीक है, अगले छः महीने में। जय जिनेंद्र, जय भोले।